दोस्तों, नई सुबह इतनी सुहानी हो जाए, कहना है कि नई सुबह इतनी सुहानी हो जाए, आपके दुखों की सारी बातें पुरानी हो जाए। दे जाए दे जाए इतनी खुशियां ये दिन आपको, दे जाए इतनी खुशियां ये दिन आपको कि ये खुशी भी आपके मुस्कुराहट की दीवानी हो जाए, ये खुशी भी आपके मुस्कुराहट की दीवानी हो जाए। दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम फिर आपसे चर्चा करने वाले हैं UP DELED 2021 की जो ऑनलाइन प्रक्रिया आपकी चल रही थी, हमारा चर्चा का विषय आपका यही है, ठीक ना। आपके लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर क्या आवेदन की तिथि में फिर एक बार संशोधन होगा, तो मैं आपको बताना चाहूंगा आज इन्हीं पर मैं आपसे बात करने वाला हूं, आपके सारे डाउट को क्लियर करने वाला हूं, ठीक ना। देखिए, आपके सामने लिखा है, आप लगातार हमसे पूछ रहे थे कि क्या आवेदन की तिथि और बढ़ सकती है। आगे भी आप कह रहे थे कि अभी तक कितने फॉर्म पड़ चुके हैं, अभी तक कितने फॉर्म पड़ चुके हैं, और आगे भी आपके मन में यह है कि जिनका फॉर्म नहीं पड़ा हुआ है ये उस बात के लिए चिंतित हैं लगातार, अगर हम डीएलएड का फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए हैं तो क्या हमारा साल बर्बाद चला जाएगा। तो बिल्कुल आज मैं उसी पे आपसे बहुत अच्छी तरह से डिस्कस करने वाला हूं कि आपका साल, आप अपने साल को किस तरह से बचाएंगे। मैं आपको दो प्रक्रिया बताऊंगा, आप उस प्रक्रिया के तहत अपने वर्ष को आप बचा सकते हैं, ठीक ना। और हाँ, एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर किया करें। अच्छा, और जो है वीडियो को लाइक भी किया करें, जिससे देखिए लाइक करने से कुछ होता नहीं है, ना ही आपके सब्सक्राइब करने से कुछ होगा। आपका लाइक हमें एक मोटिवेशन करता है कि आप मुझे पसंद कर रहे हैं, ठीक ना। और जितना ही आप लाइक करेंगे हम वीडियो के लिए उतना ही उत्सुक होते हैं। देखिए, ये बात होती है जैसे जब किसी को लोग पसंद करते हैं तो उसकी चाहत और आपके प्रति बढ़ जाती है, तो वही प्रक्रिया आपकी भी है। अगर आप वीडियो को लाइक करेंगे तो जाहिर सी बात है कि हम अनवरत आपके लिए मेहनत करने के लिए उत्सुक होंगे। देखिए, आपके सामने लिखा है कि क्या आवेदन की तिथि और आगे बढ़ सकती है। आपका ये कमेंट था, बहुत सारे बच्चों का कमेंट था कि क्या आवेदन की तिथि बढ़ सकती है। अगला है, अभी तक कितने फॉर्म पड़ चुके हैं, आपका वर्ष बर्बाद ना हो, इन्हीं पर मैं आपसे आज बात करने वाला हूं। तो देखिए, आपके सामने लिखा है अभी तक कितने फॉर्म पड़ चुके। पहले मैं इसे छोड़ता हूं, इसे छोड़ता हूं, पहले मैं बीच से आपके बीच रूबरू होता हूं कि अभी तक आपके कितने फॉर्म पड़ चुके हैं। देखिए, जो आपकी ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया चल रही थी वह ऑलरेडी 17 सितंबर से आपकी ऑनलाइन की तारीख जो है वो समाप्त हो चुकी है, ठीक ना। कब से? 17 सितंबर से, ठीक ना। लगातार आप लोग कह रहे थे भैया मेरे, मैं जानता हूं कि आपका जिनका रिजल्ट नहीं आया था उनके लिए विडंबनाएं थी, ठीक ना, और थी और आज भी हैं। उनकी चाहत है कि डेट और बढ़ाई जाए। बहुत से बच्चों ने कमेंट किया कि सर डेट को और आगे बढ़ाना चाहिए। देखिए, न ये हमारे हाथ में है डेट को लेकर, न आपके हाथ में है। इसमें सारी राजनीतियां विश्वविद्यालय की हैं और परीक्षा नियामक प्राधिकारी की हैं। क्यों? क्योंकि अभी कल जब बीएड की काउंसलिंग हो रह-, हो रही थी, हो रही है, कल मैंने एक चीट में देखा था कि बीएड की काउंसलिंग जो अमिता वाजपेयी हैं, परिचय जो है काउंसलिंग समन्वयक हैं, उन्होंने साफ तौर पर सभी विश्वविद्यालयों को यह निर्देश दिया था, या जो भी आप समझें, उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि आप बीएड की काउंसलिंग को मद्देनजर रखते हुए सभी विश्वविद्यालय के फाइनल ईयर के छात्रों का रिजल्ट आप घोषित करें। तो भैया, जब उन्होंने साफ तौर पर सीधे सभी विश्वविद्यालयों से कहा था तो आप क्या कर रहे थे, बताएं आप क्या कर रहे थे? आप सो रहे थे? आप हमारे प्रति आपको कोई चिंता नहीं है? मैं आपके यहाँ एडमिशन क्यों लिया हूँ, आपके विश्वविद्यालय में क्यों पढ़ रहा हूँ? जाहिर सी बात है हमारी आगे भी कुछ सोच है, मैं आगे कुछ करना चाहता हूँ। आप हमारे बीच में रोड़ा बन रहे हैं। अगर आप मेरा रिजल्ट समय से घोषित किए होते तो आज मुझे यह किसी के वीडियो के नीचे कमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती कि क्या आवेदन की तिथि आगे बढ़ेगी, ठीक ना। मैं जानता हूं कि आप चिंता के विषय बने हुए हैं, ये आपके लिए चिंतित हैं, लेकिन चिंता की बात होने की जरूरत नहीं है। चलिए देखिए, मैं आपसे बात करूंगा, कल परीक्षा नियामक प्राधिकारी की तरफ से यह आंकड़ा जारी हुआ कि अभी तक आपके कुल कितने फॉर्म पड़ चुके हैं। देखिए, अभी तक जो आपके फॉर्म पड़ चुके हैं वह दो लाख बयालीस हजार आठ सौ तीस फॉर्म टोटल पड़ चुके हैं। कितने? दो लाख बयालीस हजार आठ सौ तीस फॉर्म, तीस फॉर्म टोटल आपके इतने फॉर्म पड़ चुके हैं। मतलब इतने लोगों ने आपके यहाँ रजिस्ट्रेशन करवाया है। दो लाख बयालीस हजार आठ सौ तीस अभ्यर्थियों ने अभी तक ऑनलाइन पंजीकरण करवा दिया था। सत्रह सितंबर तक की मैं बात कर रहा हूं, ठीक ना। अच्छा, लेकिन अगर इ-, इतने लोगों ने दो लाख बयालीस हजार आठ सौ तीस लोगों ने अगर पंजीकरण करवाया है तो अभी इसमें से कुछ लोग छूटे हुए हैं। पंजीकरण के बाद अभी उनकी प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई थी। क्यों? मैं जानता हूं आपका रिजल्ट नहीं आया था। महोदय ने कहा था कि मैं आपको संशोधन का मौका नहीं दूंगा। यही गलती उन्होंने सबसे बड़ी की है, ठीक ना। देखिए, अच्छा, टोटल रूप से कितने लोगों ने फॉर्म को फ-, अप्लाई किया है, जैसे जिनका रिजल्ट नहीं आया था, कुछ लोग गेस करके मार्किंग किए हुए हैं, तो उनका जो संख्या है दो लाख बयालीस हजार दो सौ टोटल संख्या है। दो लाख, दो लाख बयालीस हजार दो सौ टोटल संख्या में फॉर्म को पूरी तरह से नहीं, दो लाख बयालीस हजार दो सौ टोटल सीटें हैं। जो प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज को मिलाकर अगर हम बात करें तो इनकी टोटल संख्या है दो लाख बयालीस हजार दो सौ टोटल सीटें हैं, और इसमें दो लाख बयालीस हजार आठ सौ तीस सीटों पर जो है आवेदन टोटल हुआ है, ठीक ना। तो अभी इसमें से 1908 सीटों पर एकदम कोई आवेदन नहीं हुआ था। अच्छा, अगर इतना फॉर्म पड़ा हुआ है, दो लाख बयालीस हजार आठ सौ तीस फॉर्म पड़े हुए हैं, तो क्या सभी लोग एडमिशन ले ही लेंगे? बिल्कुल नहीं। अच्छा, अगर मैं पिछले साल की बात करूं, मान लीजिए 2020 वाला सत्र शून्य हो गया था, ठीक ना। अगर 2020 का सत्र शून्य हुआ था तो उसके पहले जो 2019 में एडमिशन हुआ था उसमें कम से कम तिरासी हजार सीटें खाली गई थी। सिर्फ डीएलएड की मैं बात कर रहा हूं, तिरासी हजार सीटें खाली गई थी। अगर उसके पहले 2018 बैच की मैं बात करूं तो उसमें लगभग चौंसठ से पैंसठ हजार सीटें उस बार भी खाली गई थी। यही प्रक्रिया अनवरत कभी चौंसठ हजार कभी अस्सी हजार, इतनी इतनी सीटें खाली जा रही हैं, आवेदन नहीं मिल पा रहे हैं, ठीक ना। अच्छा, इत, अब की बार अगर टोटल इतनी सीटें हैं और एक उन्नीस सौ आठ सीटें बची हुई हैं टोटल, इस पे कोई आवेदन ही नहीं आए हैं, तो जाहिर सी बात है अगर इतना आवेदन हुआ है तो कम से कम इसमें से पचास हजार, मैं समथिंग मान के चल रहा हूं, पचास हजार फॉर्म तो रिजेक्ट ही हो जाएंगे, ठीक ना। पचास हजार फॉर्म रिजेक्ट होंगे। अभी उनमें से जो टोटल पचास हजार फॉर्म रिजेक्ट हम मैं मान लूं बयालीस हजार, आप मान लीजिए एक सपोज that के रूप में, ठीक ना, बयालीस हजार फॉर्म अगर इनके रिजेक्ट हो गए तो टोटल दो लाख आठ सौ सीटें बची, सॉरी दो लाख आठ सौ बच्चे बचे, बचे अगर, तो जाहिर सी बात है इसमें अभी कुछ लोग बीएड में चले जाएंगे। बीएड की काउंसलिंग लगातार अग्रसर चल रही है, इसमें से कुछ लोग बीएड की तरफ चले जाएंगे। तो भैया मेरे जरा आप ये बताएं, अगर दो लाख इनकी टोटल बच रही है, जो है इनके बच्चे बच रहे हैं, अगर इसमें से मैं मान लूं कि बीस हजार लोग बीएड में एडमिशन करवा लें तो और सीटें कहाँ जाएंगी? इस ये मान के चलिए कि अब की बार कम से कम इनकी सीटें एक लाख से ऊपर खाली जाएंगी। अगर इन्होंने समय से रिजल्ट घोषित करवाया होता तो मैं ये नहीं कह सकता था कि इनकी सीटें एक, एक लाख खाली जाएंगी, ठीक ना, इनकी सीटें और भर जाती, क्योंकि हमारे कुछ भाई बचे हुए हैं जिनका आवेदन नहीं हो पाया है, ठीक ना। अच्छा चलिए, इस पे तो बात हो गई। अब एक चीज आप बताएं, क्या आवेदन की तिथि और आगे बढ़ सकती है? सबसे बड़ी विडंबना आपके लिए यह है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, आवेदन की तिथि बढ़ने के लिए केवल पांच परसेंट के चांसेस हैं, ठीक ना। सिर्फ पांच परसेंट की संभावना मैं आपसे व्यक्त, व्यक्त कर सकता हूं, पांच परसेंट की। आप कहेंगे सर क्यों? क्योंकि भैया मैं आपको बताना चाहूंगा, मुझे आपकी तरफ से अफसोस है आप एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं, ठीक ना। पांच परसेंट की संभावना की मैं बात कर रहा हूं आपसे। मैं क्यों कह रहा हूं, अगर परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने टोटल आंकड़ा ये जारी कर दिया कि अभी तक जितने आवेदन हुए हैं इतने आवेदन अगर हो गए हैं, अगर इन्होंने सारे आंकड़े को जारी कर दिया तो हमें नहीं लगता कि अब ये तिथि में संशोधन करेंगे, ठीक ना। अगर इन्होंने ये आंकड़ा जारी नहीं किया होता कि टोटल कितने फॉर्म पड़े हैं, टोटल कितने बच रहे हैं, अगर इन्होंने यह आंकड़ा जारी नहीं किया होता तो कुछ उम्मीद, कुछ संभावनाएं बन रही थी कि डेट में संशोधन किया जा सकता है। देखिए, संशोधन अब होने के सिर्फ पाँच परसेंट चांस हैं, ठीक ना। संशोधन होने के सिर्फ आपके पाँच परसेंट के चांस हैं। मैंने आपको एक वीडियो दिया था, उसमें मैंने आपको कहा था कि भैया मेरे, आप गेस करके मार्किंग कर दीजिए, फॉर्म फिल कर दीजिए। आप लोगों ने उसका विरोध किया, आपने कहा कि सर आप गलत बता रहे हैं। तो आप एक चीज मैं आप सभी से पूछना चाहूंगा, जितने लोग मेरे वीडियो को देख रहे हैं, मैं सभी से ये सवाल करना चाहूंगा कि अब तो आप एकदम से बाहर हो गए, जिन्होंने फॉर्म को अप्लाई नहीं किया है वो एकदम से बाहर हो गए हैं। अगर आप गेस करके मार्किंग कर दिए होते, मैंने कहा था कि आप कम से कम नंबर अपने फिल करिए, आपका नंबर अगर बढ़ रहा है तो ठीक है, लेकिन आपका नंबर घटना नहीं चाहिए। मैंने आपसे यही प्रक्रिया बताया था कि आप गेस करके मार्किंग कर दीजिए। आपने कहा सर आप गलत बता रहे हैं, क्या मैं अब आपके सामने गलत हूं? बिल्कुल नहीं गलत हूं। अगर आप गेस करके मार्किंग किए होते तो ये मैं मान के चलता हूं कि 80 परसेंट चांसेस हैं कि अब की बार आपका एडमिशन हो जाएगा। आपका एडमिशन जिन्होंने, जिन भाई ने अगर गेस करके मार्किंग किया है वो एकदम बेफिक्र रहें, टेंशन मुक्त रहें, उनका एडमिशन 100 परसेंट होगा, ठीक ना, उनका एडमिशन होगा। हाँ, उस कंडीशन में होगा अगर आपने जितना नंबर फिल किया है फॉर्म में, ठीक ना, उतना आ जाता है तब तो आपके लिए बेस्ट ऑफ लक, सबसे बढ़िया है, ठीक ना। अगर उससे ज्यादा आ जाता है तब आपके लिए और अच्छा है, अगर कम आता है तब वही समस्या थोड़ी सी होगी, लेकिन पीएनपी वो उसका भी कुछ रूल और नियम निकालेगी कि जिनका कम है उनको भी आपकी एडमिशन दिया जाए, ठीक ना। मैंने आपसे इसीलिए कहा था कि अगर परीक्षा तिथि सपोज that आपकी नहीं बढ़ती है तो आप जो है गेस करके मार्किंग कर दीजिए। गेस करके मार्किंग करने से आपके नंबर में जो है आपका नंबर फिल हो जाएगा, आप आगे एडमिशन प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं, ठीक ना। बट आपने ऐसा नहीं किया। हाँ, लेकिन कुछ भाई ने ऐसा किया है, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, ऐसा नहीं है कि किसी ने नहीं किया, मेरे कुछ भाई ने किया है, मैं जानता हूं। मैंने उन्हें कहा था कि भैया आप कर दीजिए, उन्होंने किया है। उनको मैं ये विश्वास दिलाता हूं कि आपका एडमिशन होके रहेगा। आप एकदम, आपको कहीं भी कमेंट करने की जरूरत नहीं है। कुछ लोग लगातार कमेंट करते हैं कि सर मुझे ये सब जो है रिजल्ट मेरा अपडेट हुआ, ये बढ़ गया है, तो उनको कमेंट करने की जरूरत नहीं है, उन्हें पूछने की जरूरत किसी से नहीं है। मैं ये नहीं कहता हूं कि आप मुझसे पूछिए, किसी से आप मत पूछिए, आपका एडमिशन होगा आपका अगर आपका नंबर ज़्यादा आया है, ठीक ना, किसी से मत पूछिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये एकदम सत्य है कि आपका एडमिशन होके रहेगा, ठीक ना। लास्ट में आता है वर्ष आपका बर्बाद ना हो, इसके लिए आप क्या करें। मैंने आपसे ये भी कहा था कि जो बच्चे, मैंने एक वीडियो आपको डायरेक्ट एडमिशन पे बनाया है, डायरेक्ट एडमिशन पर भी बनाया था कि आप डायरेक्ट एडमिशन कैसे लेंगे, उसका अगर आप देखना चाहते हैं तो जाइए मेरे चैनल पर विजिट करिए, वहां पर बहुत सारी वीडियो पड़े हुए हैं। आगे आप थंबनेल पर देखिए डायरेक्ट एडमिशन कैसे लें, मोटे हेडिंग में लिखा हुआ है, उससे आप देखिए, वहां से आपको भरपूर समझ में आएगा। मैं डायरेक्ट एडमिशन पे बात नहीं करूंगा। देखिए, अगर आप वर्ष आपका बर्बाद ना हो इसके लिए आप क्या करेंगे, अगर आपका वर्ष बर्बाद ना हो तो उसके लिए आप क्या करेंगे। मैंने आपको एक सजेशन दिया हुआ था कि आपकी ऑनलाइन काउंसलिंग चल रही है बीएड की, ठीक ना। जो मेरे भाई अगर बीएड में, जैसे देखिए, अगर आप बीएड में ऑनलाइन कर दिए हैं, अगर आपका उद्देश्य है मैं शिक्षक बन के रहूंगा, एक वीडियो मैं बनाऊंगा बीएड बनाम बीटीसी पर, बीएड अच्छा है कि बीटीसी अच्छा है, हालांकि है तो दोनों अच्छे, लेकिन आपकी चाहत क्या है, मैं उस पर आपको एक वीडियो बहुत अच्छी तरह से दूंगा। नेक्स्ट हमारा अगला आने वाला वीडियो वही होगा कि बीएड बनाम बीटीसी, ठीक ना, बीएड बनाम डीएलएड बीटीसी, पूर्व नाम प्रचलित नाम बीटीसी है। चलिए, वर्ष आपका बर्बाद ना हो इसके लिए आप क्या करें, अगर जो मेरे भाई बीएड में जो है अप्लाई किए थे, एंट्रेंस दिए हुए हैं, मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि अगर उन्होंने डीएलएड में फॉर्म नहीं अप्लाई कर पा रहे हैं, जैसे मैं मानता हूं अपने ऊपर एग्जांपल लेके आपसे बात करता हूं, जैसे मैं डीएलएड के जो है विश्वविद्यालय के रिजल्ट में के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं, मेरा रिजल्ट घोषित नहीं हुआ, मेरा रिजल्ट घोषित नहीं हुआ, उस कंडीशन में हमने बीएड का फॉर्म पहले ही फिल कर दिया था, बीएड का फॉर्म पहले ही फिल कर दिया था अपेयरिंग में जाके, और मेरा रिजल्ट अब आया, ठीक ना, मेरा रिजल्ट अब आया, तो उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि आप जो है बीएड में एडमिशन ले लीजिए। आप कहेंगे सर अभी तक आप डीएलएड की बात कर रहे थे, बीएड पे क्यों जा रहे हैं? भैया मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आपका वर्ष बर्बाद ना हो, आप बीएड करके भी टीचर बनेंगे और बीटीसी करके भी टीचर बनेंगे। मैं आपसे यही कह रहा हूं कि अगर आपका उद्देश्य ही है कि मैं आप जो है टीचर बनूंगा, तो मैं आपसे यही सजेशन आपको दूंगा कि आप जो है, जो अगर आपने बीएड में फॉर्म अप्लाई किया है तो कम से कम आप बीएड कर लीजिए, ठीक ना, बीएड आप कर लीजिए। एक साल आपका घर बैठने से कोई मतलब नहीं है, आप बीएड कर ही लीजिए। मैं इसलिए कह रहा हूं कि आप चाहते हैं कि मैं टीचर बनूं, आप चाहते हैं कि मैं टीचर बनूं, डीएलएड में आप फॉर्म नहीं अप्लाई कर पाए, डीएलएड में आप जब फॉर्म नहीं अप्लाई कर पाए और बीएड में ऑलरेडी आप किए हुए हैं, तो आप बीएड की तरफ क्यों नहीं जा रहे हैं? मैं एक चीज़ और आपको बताऊंगा अपने अगले आने वाले वीडियो में, कि बीएड करने से जो है कहाँ कहाँ आपको जॉब मिलेगी, डीएलएड करने से जॉब कहाँ मिलेगी। देखिए एक चीज़ और अब मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपके मन में आ रहा हो कि बीएड कहाँ कहाँ मान्य है तो इसका भी मैं अगले अपने वीडियो में बहुत अच्छी तरह से समझाऊंगा कि बीएड आपके लिए कहाँ वैलिड है, ठीक ना। तो हाँ, अगर आप जो है बी बीएड में फॉर्म अप्लाई कर लिए हों और जो है डीएलएड में नहीं कर पाए हैं तो आप बीएड में एडमिशन ले लीजिए, ठीक ना। बीएड आपके लिए बेस्ट है। बेस्ट मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपका वर्ष बर्बाद ना हो, इसके लिए मैं बीएड की बात कर रहा हूँ, ठीक ना। अगर आपको कहीं कंफ्यूजन है, कहीं भी कोई दिक्कत है मेरे इस वीडियो में या आप मेरे किसी और वीडियो को देखते हैं तो आप उस वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई 100% देने की कोशिश करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। थैंक्स, धन्यवाद।